कोरोना की दूसरी लहर के दौरान डॉक्टरों ने अपना अहम योगदान दिया था चाहे वो सरकारी डॉक्टर हो या फिर प्राइवेट बहराल उनके अहम योगदान को देते हुए कानपुर के प्रखर हाउस्पिटल में कोरोना योध्धाओं का सम्मान किया गया प्रखर हाउस्पिटल की डॉक्टर शिखा कुस्वाहा ने बताया की कोरोना की तीसरी लहर आने की आशंका है इसलिए सभी को कोविड गाइडलाइन्स का सही से पालन करना होगा उन्होंने बताया की वैक्सीन तो लग रही है जिसका कोई दुस्प्रुभाव नहीं है पिलाल लोग भीर भाणवाली जाग है जानों से बचे ये कोरोना वारियर्स के लिए हुआ है जिन्होंने कोरोना में काम किया है उनके लिए है तीसरी वेव आने वाली है ये सब सुन रहे हैं और ये होगा भी इसलिए आपको डिस्टेंस मिंटें करना है और मास्क लगाना जरूरी है वैक्सीन तो लगी रही है और जो भी ये सोचने है कि वैक्सीन से कोई साइड एफेक्ट है अभी तक तो कोई देखा नहीं है क्योंकि हम लोग के हॉस्पिटल में भी वैक्सीन लगी थी तो कोई परिशानी नहीं हुए किसी को अभी तरह सहवासियों के लिए बस यह देए कि बस आप मास्क यूज करें भीर भार अलाके में ना निकले एजाज लिटरी सुसाइटी की तरफ से आज यहां पर प्रखर हॉस्पिटल में डॉक्टर्स को और पेरा मेडिकल स्टाफ को सम्मान दिया गया है देखे हमने पहली वेव भी देखी दूसरी भी देखी यह कोई कही कह सुनी बाते नहीं है यह हमने देखा है इसलिए बहतर यह है कि तीसरी वेव को बचाने के लिए हर इंसान अपने प्रती जागरुक हो जब वो स्वेम जागरुक होगा तभी उसके सामने वाला जागरुकता को देख के जागरुक होगा और यह चेन बनती जाएगी और करोना गाइडलाइन के पा